Hi friends, welcome to Rambhas kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ पानी पूरी का पानी। मैं दो तरह का पानी आज बनाऊँगी, एक खट्टा चटपटा पानी, एक मीठा पानी। तो इसके लिए मैंने लिया है 1 cup धनिया का पत्ता यानी Coriander leaves. अब इसको ग्राइंडर जार में डाल देंगे ग्राइंड करने के लिए। सारे लीव्स को डाल देंगे। 1/4 cup मैंने लिया है Mint leaves यानी पुदीना का पत्ता, इसको भी डाल देंगे। 3 हरी मिर्च लिया है मैंने, उसको भी डाल देंगे। हाफ टी स्पून Black Salt डाल देंगे, इससे चटपटी चटनी बनती है। इसमें 2 चम्मच Lemon juice डाल देंगे। Lemon juice डालने से जो चटनी बनाते हैं Green CHUTNEY, तो उसमें कलर अच्छी तरह से ग्रीन रहता है। अगर आप नहीं डालोगे तो थोड़ी सा डार्क रहेगा, बन जाता है। अब इसमें थोड़ी सी पानी डाल देंगे। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। देखिए मैं ग्राइंड कर चुकी हूँ। अब देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है। अब इसको बॉल में निकाल लेंगे। देखिए देखिए मैं बॉल में निकाल ली हूँ खट्टा पानी यानी चटपटा खट्टा पानी बनाने के लिए। अब इसमें जो मैंने जो चटनी बनाया है उसको 2 चम्मच यानी टू एंड हाफ चम्मच ले लेंगे। अब इसमें 1/4 cup इमली का पानी ले लेंगे। Black Salt यानी काला नमक half teaspoon, chaat masala half teaspoon, normal salt 1/4 teaspoon. अब इसमें half teaspoon red chilli powder डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप इसको छन्नी से छान भी सकते हैं ताकि इसका सारे जो लम्स है वो ख़त्म हो जाए, लेकिन मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह से। अब इसमें पानी डाल देंगे, यानी 1 cup अभी मैं डाली हूँ, 1 cup और डाल देंगे। अब अपने अनुसार गाढ़ा कितना रखना चाहते हैं या पतला कर कितना चाहते हैं वो अपने अनुसार डाल लें।
अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अब देख सकते हो ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें थोड़ी सी और पानी डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब ये देखिए, अब इसमें थोड़ा सा बूंदी डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डाल दें, नहीं तो स्किप कर दें। अब इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए ये खट्टा पानी, चटपटा पानी तैयार है। अब मीठा पानी, जो चटपटा मीठा पानी है उसको बनाने के लिए चलेंगे। देखिए मीठा पानी बनाने के लिए हाफ cup लिए हूँ मैंने इमली का पानी। अभी जो चटनी बनाए हैं उसको भी डाल देंगे वन स्पून। अब इसमें थोड़ा सा red chilli powder, black salt half teaspoon यानी काला नमक, नॉर्मल नमक one fourth teaspoon, chaat masala half teaspoon, one fourth tea cup sugar है यानी चीनी है। अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। चीनी घुलने तक इसको मिक्स कर लेंगे ताकि चीनी घुल जाए अच्छी तरह से। अब इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे, एक cup और ये दूसरा cup. मीठा पानी आप इसको मतलब थोड़ा सा थिक रखना चाहते हैं तो आप थिक रखें, नहीं तो पतला करना चाहते हैं तो पतला कर दें। अब इसमें थोड़ा सा बूंदी डाल देंगे। मैं थोड़ा बूंदी कम डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बेटे को पसंद नहीं है, इसलिए मैं कम डाल रही हूँ। इसे डालने से अच्छा भी लगता है पानी और टेस्ट भी अच्छा आता है। अब देखिए पानी तैयार है। अब मसाला बनाने के प्रोसेस में चलेंगे। अब इस, इसके लिए मैंने चार आलू लिया है, उसको बॉयल करके छील लिया है। अब इसको बॉल में डाल करके इसको तोड़ लेंगे। देखिए अब इसको हाथ से तोड़ लेंगे।
अब इसमें जो ग्रीन चटनी बनाया है मैंने, उसको भी थोड़ा सा डाल देंगे। अब इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। काला चना है, इसको मैं सोख कर करके और इसको पका ली हूँ। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डाल दें, नहीं तो स्किप कर दें, लेकिन डालने से इसका स्वाद टेस्ट बढ़ जाता है। Half teaspoon chaat masala, half teaspoon normal नमक यानी normal salt, one teaspoon black salt यानी काला नमक, रोस्टेड जीरा पाउडर हाफ टी स्पून, ये Coriander leaves कटी हुई इसको डाल देंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स होने तक मिक्स करेंगे। आप देख सकते हो इसका कितना अच्छा कलर लग रहा है और टेस्ट तो बिल्कुल बहुत ही अच्छा होगा। और पानी पूरी मैं लास्ट वीडियो में मैं डाल दी थी, तो आप पानी पूरी बनाइए और मसाला बनाइए और पानी देखिए ये पानी का पूरी का मसाला बन के तैयार हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा जो खट्टा चटपटा पानी बनाए थे उसको डाल देंगे, उससे जो मसाला होता है उसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। इसको डाल करके इसको थोड़ी सी मिक्स कर लेंगे। देखिए ये मिक्स हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मसाला भी तैयार है और पानी पूरी का खट्टा पानी भी तैयार है और ये मीठा पानी भी तैयार है। तो मैं लास्ट वीडियो में पानी पूरी भी डाल दी थी और पानी पूरी बनाइए और पानी पूरी का मज़ा लीजिए। और अगर मेरी आपको रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन होगा उसको दबाना नहीं भूलिए, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन चला जाए। और अपने फ्रेंड और फैमिली को शेयर करना ना भूलिए।